नमस्कार, मैं Paranjoy Guha Thakurta NewsClick में आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं। चार लेख आए हैं अल जजीरा में और लेख पढ़ के आपको लगेगा कि एक विश्व के सबसे बड़ा जो सामाजिक माध्यम social media जो जो प्लेटफॉर्म है Facebook, और Facebook के साथ इंस्टाग्राम भी है, उसके साथ व्हाट्सएप भी है, ये कंपनी जिसका नाम आज हो गया meta, मेटावर्स, कुछ महीनों से, कुछ साल से भारतवर्ष में भारतीय जनता पार्टी को मदद कर रहे हैं। लेख पढ़ के बहुत लोग आश्चर्य हो गए, कैसा कर रहे हैं, उसको फायदा कैसा मिला। और इसके साथ एक कंपनी का नाम भी आ गया जिस कंपनी के पीछे भारतवर्ष के सबसे अमीर व्यक्ति है मुकेश अंबानी जी, यानी कि रिलायंस कंपनी का जो बॉस है। तो आज मेरे साथ ये स्टूडियो में, न्यूज़ क्लिक के स्टूडियो में है जो व्यक्ति, ये जो खोजी पत्रकार है, जो ये लेख लिखा है, चार लेख जो प्रकाश किया गया, मैं उनसे परिचय कर देता हूँ। Kumar Sambhav श्रीवास्तव जी चौदह साल पत्रकारिता कर रहे हैं और रिपोर्टर्स कलेक्टिव, और साथ-साथ इसके साथ एक साल आपने इस इन्वेस्टिगेशन, इस खोजी काम किया आपने, और साथ-साथ एड वॉच आपके साथ नयनतारा रंगनाथन। आप अगर न्यूज़ क्लिक का दर्शक के लिए सरल भाषा में समझा दीजिए, क्या सचमुच Facebook भारतीय जनता पार्टी का जेब में चला गया?
अ, जी थैंक यू सर. एक्चुअली हम लोगों ने अ, पहले भी ऐसी रिपोर्टिंग आई है, एक अखबारों में अ, हुआ है, एक अ, आपकी किताब भी है जिसमें ये बताया गया है कि कैसे Facebook के अंदर जो लोग हैं वो साथ में काम किए हैं भारतीय जनता पार्टी के चुनाव के दौरान। तो हमारे मन में भी एक सवाल था कि अगर इस तरह के लोग साथ में काम किए हैं या वा, वा, वाकई सचमुच में कोई कल्यूजन है तो उसका प्रभाव क्या पड़ता है चुनाव पे, उसका असल में ज़मीन पे चुनाव में पार्टीज़ की परफॉर्मेंस पे क्या प्रभाव पड़ता है। तो वो हमारे मन में एक सवाल था। तो एड एड वॉच की नयनतारा जो रंगनाथन हैं वो लोग रिसर्च करते हैं पॉलिटिकल एडवर्टीज़मेंट पर, राजनीतिक विज्ञापन जो Facebook में होते हैं और दूसरे social media पर। तो उन्होंने एक बाईस महीनों तक जो डेटा है Facebook के राजनीतिक विज्ञापनों का वो इकट्ठा किया था लगभग,
फरवरी 2019 से नवंबर 2020।
जी, और वो पाँच लाख के ऊपर ज़्यादा जो एडवर्टीज़मेंट थे वो पाँच लाख से ऊपर थे और उनका डेटा हमारे पास था, सब डेटा पॉइंट जो मिला के लगभग बीस लाख डेटा पॉइंट हैं इसमें। तो Facebook एक काम करता है कि जब इस पर कई दूसरे देशों में भी लोकतंत्रों में इसको चुनाव को प्रभावित करने के जब आरोप लग रहे थे तो इन्होंने पारदर्शिता दिखाने के लिए, और यूएस में बहुत इस इन पे प्रेशर पड़ रहा था, तो इन्होंने राजनीतिक विज्ञापनों का एक डेटा एक एड लाइब्रेरी में इकट्ठा करना और दुनिया को दिखाना शुरू किया।
तो वही एड लाइब्रेरी का जो भी सूचना है ये एक एड वॉच और नयनतारा रंगनाथन जी विश्लेषण
वो उन्होंने लिया और फिर हमने उसको देखना शुरू किया, खंगालना शुरू किया कि उसमें असल में है क्या। और उसमें फिर हम एड से निकालना शुरू किया तो हमें तीन चार चीज़ें जो हैं एक साल के इन्वेस्टिगेशन के बाद उसमें समझ में आई। एक तो ये है कि बहुत भारत के जो कानून हैं उसमें कोई भी अगर किसी राजनीतिक पार्टी के लिए या राजनीतिक कैंडिडेट के लिए अगर कोई प्रचार कर रहा है तो वो उसकी परमिशन से ही होना चाहिए,
उसका अनुमति से होना चाहिए और उसका जो भी खर्चा है, अगर चुनाव का उम्मीदवार है, निर्वाचन आयोग कह रहे उसका खर्चा भी उसमें आना चाहिए।
उसमें ऐड होना चाहिए।
मगर यही आप जरा समझा दीजिए, ये हमारे देश का जो कानून में छूट क्या है, what is the loophole जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में ये क्या चीज़ है सरोगेट पॉलिटिकल एडवर्टाइजिंग? क्या आप किसी एक राजनीतिक दल या किसी एक उम्मीदवार या कोई राजनीतिक दल का प्रवक्ता का मदद कर रहे हैं, उनके वो क्या आप विज्ञापन दे रहे हैं, मगर आप कह रहे हैं कि मेरा उनके साथ कोई संपर्क नहीं है, तो ये जरा हमें समझा दीजिए।
तो इसके जी, इस कानून के पीछे दो वजहें हैं। एक तो ये कि हमारे उसमें पैसे से चुनाव में कोई वो ना हो, इन्फ्लुएंस ना हो, एक व्यक्ति के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, एक के पास कम है, तो वो ना हो, इसलिए कैप किया गया है कि कोई भी व्यक्ति इसकी कि इस सीमा से ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकता। लेकिन अगर उस सीमा से ज़्यादा उसको खर्चा करना है तो आप अपना पैसा मेरे ऊपर लगा के, मेरे अकाउंट में ना दिखा के आप सीधा एक विज्ञापन दे देते हैं मेरे लिए, तो ये एक तरीका गलत हो जाता है, वो कानून का उल्लंघन है।
और, और मैं कहूँगा कि मुझे तो मालूम नहीं है आप कौन हैं और क्यों मेरा <laughs> मेरे को तारीफ कर रहे हैं या प्रचार कर रहे हैं।
जी, या क्योंकि अगर आप कहेंगे तो फिर वो मेरे खर्चे में शामिल हो जाएगा। और दूसरा ये कि इसके अलावा बहुत ही अननोन सोर्सेज भी हैं, इलीगल पैसा भी होता है जो भी इस, क्योंकि अगर नहीं दिखाया जाएगा तो वो चुनाव में जाता है इस तरीके से, इसलिए ये प्रिंट में और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये बैन रहा है।
मगर निर्वाचन आयोग अक्टूबर 2013 में बोला ये social media भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर जाता है।
जी।
मगर सवाल यही है, निर्वाचन आयोग तो एकदम खामोश है, आप उनको लंबा चौड़ा ईमेल भेजा या चिट्ठी भेजा, वो कुछ नहीं बता रहे, क्योंकि हम देख रहे हैं किस तरह से दुरुपयोग हो रहे हैं। ये जो कानून का छूट आप जरा समझा दीजिए कैसे हो रहे दुरुपयोग।
तो तो निर्वाचन आयोग ने 2013 में कहा कि इस पर भी बाकी सारे कानून लगेंगे, social media पर भी लगेंगे, लेकिन उन्होंने उस चिट्ठी में एक चीज़ छोड़ दी। उन्होंने कहा कि जो थर्ड पार्टीज़ हैं, वो जो कैंडिडेट के लिए विज्ञापन दे रहे हैं, इसका हम कैसे रेगुलेशन करेंगे, ये निर्धारण हम आगे के समय में करेंगे, आईटी मिनिस्ट्री के साथ बात करके और इनसे करके ये हम करेंगे। ये 2013 में उन्होंने कहा था।
वो आगे का समय आज तक नहीं आया,
वो नियंत्रण मतलब इन लोग के ये जो social media वालों इनका और ये जो सरोगेट पॉलिटिकल एडवर्टाइजर्स है, कोई नियंत्रण नहीं,
इस पे कोई नियंत्रण नहीं है। उन्होंने बोला, जब हमने आरटीआई लगाई और हमने एक सवाल भी भेजे तो उन्होंने कहा कि हमने तो social media कंपनीज को ही बोल दिया है कि वो सेल्फ रेगुलेशन करें और हमें जानकारी दें, अपने आप का नियंत्रण करें।
अपने आप को नियंत्रण करें।
और ये चुनाव के पहले उन्होंने बोला था, तो social media कंपनीज ने एक सेल्फ नियंत्रण की गाइडलाइंस भी बनाई। और अभी एक Facebook के जो विसल ब्लोअर हैं फ्रांसिस हॉगन, उनके कागज़ों से ये भी सामने आया कि Facebook ने इलेक्शन कमीशन के साथ लॉबी किया था कि वो जो सेल्फ कंट्रोल के जो नियंत्रण बनाएंगे,
और उनके साथ एक और संस्था है Internet and Mobile Association of India, और 2019 का लोकसभा चुनाव का पहले जबरदस्त लॉबी किया कि ये इसमें मत लाइए आप,
ji, इसमें ये मत लाइए, और इस वजह से वो खुली छूट रही। अब जबकि ये खुली छूट थी तो 2019 के चुनाव के पहले Facebook ने बोला कि नहीं, हम तो इसका कंट्रोल करेंगे और देखिए हम ये सरोगेट एड्स को हटा रहे हैं। तो इन्होंने चुनाव के 2 महीने पहले लगभग 800 ऐसे अकाउंट्स जो सरोगेट्स के थे वो हटाए थे।
मगर इसमें 600 से ज़्यादा, 690 के आसपास, 687 congress पार्टी के साथ और भारतीय जनता पार्टी के साथ सिर्फ 15
जी हाँ, 15। तो उन्होंने सिर्फ एक कंपनी के, भारतीय जनता पार्टी के लिए जो एक दूसरी कंपनी कर रही थी उसका हटा दिया था और यहाँ 600 के ऊपर हटाए थे सिल्वर टच कंपनी का।
सिल्वर टच। मगर आपका जो लेख है उसमें बहुत सारे ऐसे कंपनीज है, बहुत सारे वेबसाइट्स है, बहुत सारे पेजेस है, जैसे my first vote for Modi dot com, nation with Namo, nation with Namo dot com, Bharat के मन की बात, और सारे दिखा रहे हैं। उनका पता है भारतीय जनता पार्टी का जो हेडक्वार्टर है।
जी,
और फिर दोबारा आ रहा हूँ, आपने अनिल बलूनी जी को जब आपने लिखा, आपने अमित मालविया जी को जब भारतीय जनता पार्टी का IT cell है, उन्होंने भी खामोश जवाब नहीं दिया।
कोई जवाब नहीं आया। तो हमें आ, इस, इस मुद्दे पर हमें कुछ 23 जो है सरोगेट एडवर्टाइजर्स मिले थे उसमें, जिन्होंने प्रो BJP एड्स डाले हैं इसमें, और उनके एड्रेस में कोई जानकारी नहीं है। किसी किसी का एड्रेस BJP के हेड हेडक्वार्टर से मिलता है, किसी के में कोई जानकारी नहीं है कि वो कहाँ बिलोंग करते हैं या वो किस कंपनी से हैं। कुछ कंपनीज जो हमारे नज़र में आई हैं, जैसे कि एक न्यूज करके एक कंपनी है, new emerging world of journalism, जी हाँ, तो वो जियो द्वारा फंडेड है, रिलायंस जियो द्वारा फंडेड है जो हमें पता चला।
हाँ हाँ हाँ, new emerging world of journalism,
और ये न्यूज़ के फॉर्म में जो है विज्ञापन देती है। तो ये बोलती है कि हम तो न्यूज़ बिजनेस करते हैं, हम एक न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन है।
वो मगर लोग समझते हैं ये खबर है, मगर ये सचमुच विज्ञापन है।
अब उनका लोगो भी न्यूज़ बोलता है और वो न्यूज़ कह के
और, और ये इस, इसका स्थापन किया शालाभ उपाध्याय और उनका बहन दीपिका 1 लाख रुपया में, और फिर उसका पिता के नाम है उमेश उपाध्याय जी, उनका सतीश उपाध्याय भी उनका रिश्तेदार है। सब लोग इनका साथ, भारतीय जनता पार्टी के साथ नज़दीकी है इनकी।
नज़दीकी हैं।
और, और करोड़ों रुपया रिलायंस कंपनी उनको दिया हर साल में।
दिखाते हैं उधार, एक साल आठ ला-, आठ करोड़ चालीस लाख, एक और साल में बारह, एक बार बारह करोड़ पचास लाख, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। और मालिकाना तो अभी बदल गया, अभी तो ये रिलायंस, रिलायंस का ही मालिक है।
रिलायंस ही मालिकाना है। तो इन्होंने मालिकाना हक तो पहले ही दे लिया था, चुनाव के पहले ही इनके पास आ गया था और 0.0001% की इंटरेस्ट रेट पे इन्होंने वो लोन दिए हैं, ना के बराबर।
मतलब <laughs> मतलब समझ लीजिए दान कर दिया आप,
हाँ, दान कर दिया और लगभग 29-30 करोड़ 3 साल में उनको दे चुके हैं। और इस संस्था ने चुनाव समाचारों से, जो कि ये कहते हैं कि हम समाचार एजेंसी हैं, या कि विज्ञापनों से कोई रेवेन्यू नहीं कमाया है। तो लगभग सारा का सारा पैसा जो रिलायंस द्वारा दिया गया है वो इन्होंने खर्च किया है विज्ञापन देने में। और ये इनमें से कई विज्ञापन जो हमने देखे वो मिस इन्फॉर्मेशन है, गलत सूचना है जिसमें
एकदम गलत है। यही आपने बहुत अच्छा किया। ऐसे आपने चार पांच उदाहरण दिया।
जी।
आप शुरू करते हैं। मालेगांव में प्रज्ञा सिंह ठाकुर, उन्होंने लोकसभा का सांसद है, और उन्होंने जब चुनाव चल रहे थे 2019 का लोकसभा चुनाव, ये जो न्यूज है एन ई डब्ल्यू जे, इन्होंने ऐसा बोला कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर को अदालत ने विमुक्त कर दिया, she has been acquitted, मगर असलियत और कुछ था, उनको जमानत मिला था।
या जी।
और ये जो पेज उन्होंने किया, एक दिन में तीन लाख व्यूज मिला।
जी।
तो एकदम जिस तरह से झूठा खबर का प्रचार कर रहे हैं न्यूज के नाम में या खबर के नाम में, ऐसे और भी आपने उदाहरण दिया। महबूबा मुफ्ती का केस आपने, बांग्लादेश का ये वीडियो, आप, आप जरा विस्तार से बताइए।
तो इसमें अ, वही ये एक न्यूज़ की तरह ये खबर बला, बत, बताते हैं कि हम स्मॉल टाउन्स में और विलेजेस में जो जहाँ सबसे गलिबल लोग होते हैं, जिनको समझ में भी फ़र्क नहीं कर पाते कि एक्चुअली न्यूज़ क्या है और वीडियो क्या आ रहा है या क्यूरेटेड वीडियो क्या है, तो उस फॉर्म में जब ये ये ये
आप कह रहे हैं जो लोग अनपढ़ है, अशिक्षित है, छोटे शहर में, गांव में, उनको, उनके लिए
उनके लिए ये टारगेट करते हैं। ये इनका यूएसपी है कंपनी का, तो ये इसीलिए। और इनका जो उन्होंने न्यूज़ नाम दिया है वो इसलिए दिया है क्योंकि गाँव में और छोटे शहरों में न्यूज़ ना बोल के लोग न्यूज बोलते हैं, तो इनका ये लॉजिक भी वही था, वो इंटरव्यू में कहा है उन्होंने जी।
हाँ, हिंदी में ज नहीं है, ज है। हाँ,
तो उस वजह से ये ऐसी खबरें वहाँ जाती हैं और उसका विजिबिलिटी इतना ज़्यादा होता है और वो उससे मिस इन्फॉर्मेशन फैलती है। और हमने जब इनको भी आ, सवाल भेजे थे कि ये आपके कंटेंट के ऊपर आप ऐसे एडवर्टीज़मेंट क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, हम तो एक न्यूज़ संस्था हैं और हम न्यूज़ देते हैं, हम एडवर्टीज़मेंट नहीं करते हैं। लेकिन जो Facebook की एड लाइब्रेरी है उसमें पूरा डेटा है शामिल, जो दिखाता है कि ये इतने रुपए में ये विज्ञापन दिए गए हैं।
और देखिए rahul gandhi का एक वीडियो, उसको काट दिया मसूद अजहर के ऊपर, एक जगह में बोलता है मजर जी, उसको काट के लोकसभा चुनाव का एक महीना पहले उन्होंने किया, वो भी चार दिन में साढ़े चार लाख व्यू हो गया।
और उसमें उसको मीमीफाई भी किया है। अभी सिर्फ ये एक तो ये इतना उसमें बहुत सारे, अब आप देखिए उसमें, अ, स्माइलीज जाते हैं और उनके पुराने और दूसरे स्पीचेस को भी, और जो उनको गलत नाम से पुकारा जाता है जैसे कहा जाता है, तो वो सब उसमें डाले गए हैं और बहुत सारे एक्टर उसमें हंस रहे हैं।
ये मीमीफाई के मतलब क्या है?
तो ये पूरा एक मॉक करने के लिए ये पूरा एक वीडियो बनाया गया था, व्यंग करने के लिए, जिससे दिखाया गया कि ये देखो ऐसे, अ, ये सॉफ्ट हैं,
एक व्यंग करने के। तो सचमुच आप खबर नहीं देख रहे, एक तरह से आप राजनीतिक विज्ञापन कर रहे, एक भारतीय जनता पार्टी को मदद कर रहे।
मदद करने के लिए।
अब देखिए एक और आपने उदाहरण दिया नवंबर 2020 में, जिस समय एक प्रतिवाद चल रहे थे सीएए, जो नागरिक कानून का जो आपने संशोधन किया, और उस समय आप दिखा रहे थे बांग्लादेश का एक वीडियो दिखा, दिखा, जहां पे आप दिखा रहे कि कुछ मुसलमान लोग हिंदुओं के घर
हम्म।
तोड़ रहे हैं, ये वो, ये भी एक एकदम गलत खबर, झूठा खबर।
वो वीडियो वो दिखा रहे हैं, उसके साथ कॉन्टेक्स्ट ये है कि देखिए, अ, हिंदू जो हैं अगर मेजॉरिटी मुस्लिम हो जाती है तो इस तरह से उन पर अटैक होता है, इसलिए हिंदुस्तान में भी आपको सीएए को स-, पक-, उसका सपोर्ट करने की ज़रूरत है। उस वीडियो को दिखा के इस तरह से यहाँ पर एक कम्युनल उसका आर्ग्यूमेंट बनाने की कोशिश की गई थी उसमें।
और, और जब रिहाना जो एक विदेश के एक जाने माने एक <laughs> गायक, उन्होंने समर्थन किया जो, जो किसानों का, आप उन, उनके भी, उनका, उनके साथ भी आपने, आपने उनको ये अच्छा।
हाँ, किसानों का, हाँ, तो कि ये क्यों कर रहे हैं ये,
एक और उदाहरण आपने दिया अक्टूबर 2020 में जब बिहार में विधानसभा चुनाव चल रहे थे, वहाँ पे भी भारतीय जनता पार्टी, पार्टी ये न्यूज बात नहीं, ये रिलायंस कंपनी ने, भारतीय जनता पार्टी ने एक विज्ञापन दिया। आप दिखा रहे राष्ट्रीय जनता दल का तेजस्वी यादव एक राजनीतिक, एक, एक नेता, एक राजनेता को हत्या के पीछे है, उनका नाम है शक्ति मलिक। बाद में पता चला कि नहीं, सचमुच अपने कोई बिजनेस कर रहे थे, कुछ कारोबार करते हैं, किसी के साथ झगड़ा झाटी हो गया तो किसी ने उसको मार दिया।
हम्म,
मगर आपने एक भारतीय जनता पार्टी उसको
तीन पैसे में
तीन पैसे एक व्यू के लिए 4250, और एक दिन में डेढ़ लाख से ज्यादा व्यूज हो गया।
या व्यू हो गया। जब खबर आई तब तक तो ये लोगों तक इसका हिंट पहुंच गया था कि शायद ये पीछे हैं इसके, तो उन्होंने डायरेक्टली नहीं बोला मगर इंसिनुएट करते हुए बोला कि ये श-, इन्होंने धमकी दी थी उनको मारने की और देखिए हत्या हो गई उनकी, जबकि वो खबर गलत निकली बाद में।
देखिए, आपने, आपका एक नहीं चार लेख है, बहुत सारे हम देख रहे हैं। आपने एक जगह में सुप्रीम कोर्ट का जो राय है, दिल्ली में जो हिंदू मुसलमान दंगा हुई थी, इसके बारे में आपने बताया, और आपने ये भी बताया किस तरह से इनके पहुंच है। भारतवर्ष में 24 करोड़ लोग फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं, उसे शायद दुगना लोग व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाँ।
तो किस तरह से अपना विज्ञापन का जो रेट है इधर उधर करते हैं। वो कहते हैं अपने आप कि ये हम तैयार करेंगे, इसका रेलेवेंस क्या है, यानी कि प्रासंगिकता, प्रासंगिकता क्या है, प्रासंगिकता, हम सॉरी मेरा उच्चारण बहुत खराब है, एंगेजमेंट के ऊपर। मगर आपने जिस तरह से विश्लेषण किया, एक राज्य छोड़ के, महाराष्ट्र छोड़ के, हर जगह में भारतीय जनता पार्टी का विज्ञापन का रेट कम था और congress के लिए रेट ज़्यादा था, बाकी सारे राजनीतिक दल के लिए ज़्यादा था।
हाँ। तो उसमें
एक, एक, एक जगह में दिल्ली का विधानसभा चुनाव में 80% ज़्यादा आम आदमी पार्टी का रेट था।
हाँ।
ये, ये जरा समझा दीजिए जरा।
तो उसमें ये फेसबुक का एक सिस्टम अलग है। जैसे सब जगह तो अगर प्रिंट या टेलीविज़न में देना है तो आपको एक फ़िक्स रेट बताया जाएगा कि अगर इतनी जगह है तो आपको उसमें इतने पैसे देने पड़ेंगे विज्ञापन के लिए। फेसबुक में जब आप विज्ञापन डालते हैं तो वो एक रियल टाइम ऑक्शन करता है व्यूइंग स्लॉट्स का, कि अगर मेरी स्क्रीन में उसको किसी का विज्ञापन दिखाना है, आपका या मेरा, तो उसमें उस समय में जो ज़्यादा पैसा देगा उसका विज्ञापन उसको दिखाया जाएगा उस समय पे। लेकिन इसके साथ ही ये कंटेंट के लिए रेलेवेंस को भी डिस्काउंट देता है कि अगर वो मेरे लिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग है या प्रासंगिक है तो वो उस पर्टिकुलर एड को उसमें कम देगा। अब इस एल्गोरिदम अपनी मर्जी से किसी को पता नहीं चलता, अंदर ही अंदर एल्गोरिदम एक ओपेक है, एल्गोरिदम जो कैसे काम करता है किसी को पता नहीं है, अपने अंदर ही अंदर वो रिजल्ट देता है।
वो अपनी मर्जी में करते हैं,
तो इसका जब हमने परिणाम देखे तो परिणाम से सामने आया कि नौ जो चुनाव हैं उसमें BJP के जो हैं वो सस्ते थे विज्ञापन। अब सस्ते का मतलब क्या है कि कम पैसे में ज़्यादा लोगों तक दिखाया जा रहा है वो विज्ञापन। उसकी जगह जो विपक्षी दल हैं उनको ज़्यादा पैसा देना पड़ता है और वो कम लोगों तक पहुंचता है। तो इसमें जो एक पॉलिटिकल लेवल प्लेइंग फील्ड है वो इसकी हो जाती है। अब आ, आप कहेंगे कि नहीं, ये विज्ञापन तो आ, एक एडवर्टाइज़र और पब्लिशर के बीच का मामला है, मार्केट में मैं कितना रेट चार्ज कर रहा हूँ,
जो, जो विज्ञापन दाता है और जो प्रकाशक है।
प्रकाशक है, उसके बीच का मामला है। मैं एक को डिस्काउंट देना चाहता हूँ क्योंकि वो मेरा बड़ा ग्राहक है, वो मुझसे ज़्यादा खरीद रहा है तो मैं उसको डिस्काउंट दे रहा हूँ, छोटा है वो मुझसे कम खरीद रहा है, मैं उसे थोड़ा महंगा दे रहा हूँ। लेकिन ये मार्केट में ठीक है। जब यही बात अगर आप चुनाव पे इस्तेमाल करते हैं तो जो एक राजनीतिक दल कम पैसे में ज़्यादा लोगों तक पहुंचता है और दूसरा ज़्यादा पैसे देके कम पे पहुंचता है, तो जो एक लिमिट जो सेट की गई है इलेक्शन लॉज में कि हर व्यक्ति इतना ही पैसा खर्च करेगा, उसमें तो फेसबुक जो ज़्यादा फ़ायदा दे देता है जिसको जिस जिसने सस्ता दिया।
ठीक, ठीक।
तो ये सेम लॉजिक पॉलिटिकल विज्ञापनों पे नहीं चलता, जो कि हमारी स्टोरी आने के बाद बहुत से कॉलमिस्ट और जो जो चर्चा करने वाले लोग हैं वो बोल रहे हैं कि ये तो विज्ञापन का मामला है, इसमें क्यों है।
चलिए चलिए,
लेकिन ये हमारा चुनाव आयोग, फेसबुक खुद इन राजनीतिक विज्ञापनों को कमर्शियल विज्ञापन से अलग देखता है, क्योंकि ये इलेक्शन को अफेक्ट करते हैं और इसलिए यहाँ बेटर रेगुलेशंस की डिमांड होती है। और जो यहाँ पर लेवल प्लेइंग फील्ड को
जैसे आपने भी उल्लेख किया कि उस समय का अमेरिका का राष्ट्रपति ट्रंप को कम रेट मिला, बाइडेन को ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा।
जी। हाँ।
देखिए, हमारा वक्त अभी ख़त्म हो गया। आखिरी सवाल, आप जरा सरल भाषा में न्यूज़ क्लिक का दर्शक को समझा दीजिए, ये जो आपने चार लेख प्रकाश किया, एक आम व्यक्ति, एक युवा जो आज social media दिन भर लगे रहते हैं, वो मोबाइल के ऊपर फेसबुक, व्हाट्सएप, कैसे सतर्क होना चाहिए?
हाँ। तो इसमें सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप कहाँ से इंफॉर्मेशन आ रही है उसकी जानकारी रखना बड़ा ज़रूरी है कि ये सोर्स क्या है, आ, उसमें सही इंफॉर्मेशन है या गलत इंफॉर्मेशन है। फेस वैल्यू पे नहीं लेनी चाहिए क्योंकि मिस इन्फॉर्मेशन बहुत है। और जानना चाहिए कि उस न्यूज़ के पीछे कौन लोग हैं जहाँ से आपको ये आ रही है, आ, वो आपको गलत इन्फॉर्मेशन या किसी पॉलिटिकल पार्टी का प्रोपोगंडा तो नहीं कर रहे हैं। ये जानकारी होते हुए ही अपना जो है मन बनाना चाहिए। और elections में तो ख़ास तौर से ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि अब वो राजनीतिक दल इसको एक टूल की तरह इस्तेमाल करते हैं। तो मेरा कहना यही है, हथियार की तरह जी, हथियार बन गया जी।
एक टूल या हथियार बोल दीजिए, हाँ, पूरा हथियार बन गया और एक ही राजनीतिक दल को हथियार का फायदा मिल रहा है।
हाँ, मतलब जो हमारे इस डेटा में निकल के आया है पाँच लाख के ऊपर, तो उसमें तो एक ही राजनीतिक दल है, BJP को ही सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिला है फेसबुक के इस प्लेटफॉर्म पर, जो हमारे डेटा से साफ तौर पर निकल के आया है।
धन्यवाद कुमार जी, आपने न्यूज़ क्लिक का दर्शक को समझा दिया किस तरह से ये जो बहुराष्ट्रीय संस्था जो एक सामाजिक लोक माध्यम का प्लेटफॉर्म चला रहे, इसका फायदा एक राजनीतिक दल भारतवर्ष में भारतीय जनता पार्टी को कैसा मिला, कितना मिला, ये सारे विषय के ऊपर Kumar Sambhav जी बात कर रहे थे।
Thank you.
आप पढ़िए, अंग्रेजी में लिखे, अल जजीरा में चार लेख आए हैं, सोलह मार्च से शुरू करके, सोलह मार्च, आ, आ, नहीं, चौदह, चौदह मार्च से शुरू करके चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। और इस विषय तो अभी संसद में भी आ गया। sonia gandhi भी इस विषय के ऊपर कहा कि जिस तरह से ये जो बड़े-बड़े अंतर्राष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय संस्था काम कर रहे हैं भारतवर्ष में, हमारे देश का लोकतंत्र खतरे में है और हमारे देश के जो सामाजिक जो स्थिरता, इसको रखने के लिए इन बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर अंकुश लगाना जरूरी है। और साथ-साथ हमारे देश के जो निर्वाचन आयोग, उनको भी खामोश रहना ठीक नहीं है। धन्यवाद, नमस्कार। आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, वो बटन दबा दीजिए आप।